अगर आपने जिसमें हमने लंबी उम्र के मंत्र के बारे में बात की थी अगर आपने नहीं देखा है तो मैं चाहूँगा कि आप उसे ध्यान से देखें विकाज ये जो वीडियो है उसी के लाइन में आगे की तरफ है आज हम बात करेंगे what are the benefits of exercise to live longer अगर आप अपने उम्र को बढ़ाना चाहते हैं तो वास्तों में exercise के क्या scientific benefit है देखे हमें एक magic pill चाहिए हमें एक magic pill चाहिए तीन चीज़ों के लिए ऐसी कोई जादू गोली हो जिसे हम जो चाहें वो खा सकें जो हमारे सभी तनाव मांसिक तनाव उनको खतम कर दे और जो हमारे brain के power को एकदम improve कर दे और physical fitness को ठीक कर दे ऐसी अगर कोई magic pill बन जाए दुनिया में तो सब समस्याई खतम हो जाए लेकिन unfortunately science के पास ऐसी कोई magic pill नहीं है लेकिन which you should opt for now अगर हम heart के ओपर effect देखें तो इस वास्तों में जो heart एक pump है या एक muscle है इसकी fitness को improve करती है आप जो exercise है आपके heart and cardiovascular system है उसको strong मनाती है आपके जो heart rate है वो वास्तों में कम हो जाती है आपकी breathing pattern वास्तों में और healthy हो जाती है and over a period of time आपकी जो soreness है या pain है वो diminish हो जात है science ऐसा मानती है कि exercise आपके जो brain power है उसको boost करती है that is basically the fact बहुत सारी studies ने बोला कि ये एकदम बिल्कुल सही बात है अगर आप exercise करते हैं तो आपके brain के अंदर एक hormone वास्तों में या neurotransmitter है जिससे serotonin कहते हैं इसका level बढ़ जाता है अगर आपका जो brain है ज्यादा focused होगा और सी clarity जादा होगी ऐसा भी देखा गया कि जो age के साथ में cognitive decline होता है या जो flexibility होती है cognition में वो वास्तों में अगर आप exercise करते हैं तो वो improve रहती है अगर आप exercise करते हैं तो आपका जो stress का level है वो वास्तों में नीचे आता है जो stress reduction है उसमें movement वास्तों में help करता है या आपको depression आपको anxiety इससे भी बापस बाहर गये के चलता है ऐसा भी देखा गया कि अगर आप regular exercise करते हैं यह आपका blood test किया जाए तो आपकी body के अंदर cortisol का जो level है वो नीचे मिलेगा आपके अंदर adrenaline का जो level है वो नीचे रहेगा आपको adrenaline का जो rush होता है वो नहीं आएगा because यही चीज और आपकी energy को level को बढ़ाती है वासतों में अगर आप exercise करते हैं तो exercise के चलते हैं आपके जो man species है उनमे blood जो जो flow है वो वासतों में बढ़ता है अगर blood का flow बढ़ेगा तो उसके चलते oxygen जादा पहुँचेगी अगर oxygen जादा पहुचेगी तो nutrients जादा पहुचेगी इसका मत जादा मिलेगी उनको nutrition better मिलेगा और अगर nutrition better मिलेगा तो energy का जो level है वो उपर की तरफ जाएगा अगर exercise करते हैं तो यह आपके performance को boost करती है in the sense कि यह आपका जो athletic endeavor है उसको better करती है आपके जो muscles है वो strong होती है they become more flexible यह आपका जो overall जो performance होता है वास्तों में इंप्रूफ को हो सिर्फ इतनी ही चीज़े नहीं है अगर आप regular exercise करते हैं तो लंबे उम्रे इसलिए भी आप पाते हैं क्योंकि बहुत सारे जो diseases है वो वास्तों में उनका incidence नीचे की तरफ चला जाता है या इतना कम हो जाता है कि यह diseases आपको नहीं होती है यह कौनसी diseases है आपको heart disease होने की संबाबना कम हो जाती है आपको blood pressure की बिमारी होने की संबाबना कम हो जाती है आपको diabetes की संबाबना कम हो जाती है अगर diabetes है तो उसका control better हो जाता है अगर आपको cholesterol बढ़ा हुआ है आप exercise करते हैं तो cholesterol का level नीचे आ जाता है इन जो osteoporosis जिसमें की जो bones हैं वो thinning हो जाती है अ there are certain square advantages also of the exercise, अगर आप fitness की तरफ जाते हैं, तो वास्तों में आपकी जो relationships है, वो better हो जाती है, अगर आप दो लोग exercise करते हैं, तो आपकी जो एक relationship है, वो improve होती है, because it is always better to have a support to reach to a goal, तो इसलिए किसी friend को लें, अपनी wife को लें, अगर आप जोनों group में exercise करते हैं, तो आपकी relationship better होती है, और आप वास्तों में better feel करते हैं, अगर आप exercise regular करते हैं, तो वास्तों में science ऐसा मानती है, कि आप ज़्यादा खा सकते हैं, अगर आ आप exercise करते हैं, you can certainly eat more, in the sense कि अगर आप exercise करते हैं, तो आपका जो muscle mass है, fat के comparison में बढ़ जाता है, अगर आपका muscle mass ज़्यादा है, तो आपका basic metabolic rate ज़्यादा होगा, BMR आपका ज़्यादा होगा, आप जानते हैं कि muscle ज़्यादा calorie consume करती है, इन ज़्यादा BMR उपर लेके चल ज़्यादा ज़्यादा जरूरी है, but it is true कि आपको इसको आप्ट करना चाहिए, कि ऐसा नहीं है कि आपने calorie intake बढ़ाया, इन fats इस बढ़ा दिये, तो उचके अपने disadvantage होगी, तो अगर आपका muscle mass better है, आप जो है न एक diet को बढ़ाते भी हैं, लेकिन उसमें healthy foods लेते हैं, तो you can certainly opt for, now जब भी आप exercise करते हैं, तो जो goal है, बोच सिर्फ weight loss नहीं हो सकता, that cannot be goal alone, that cannot be the only criteria कि मैं exercise करूं और बार बार अपना बजन देखूं कि मेरा बजन कम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, there are square multiple advantages of the exercise which are important, जो mental sharpness is equally important, the stress reduction is equally important, the overall जो fitness आपको आती है, उसका अपना ही importance है, तो ज weight reduction है, it is important, but weight reduction के अलावद, these are the factors, possibly, which are equally important, उन पर ध्यान देने की जरूरत है, now जब भी weight reduction के लिए, या जब भी exercise के लिए बात होती है, तो सभी लोगों का इस तरह का ख्याल होता है, कि हमाँ पास तो exercise का time ही नहीं है, हमें तो सबसे बड़ी जो problem है, वो time की है, that basically is not the fact, science ह समानते हैं, कि आपको exercise करने के लिए, जिम में जाकर एक घंटे, regularly पसीना महाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप 60, bus, या छोटे-छोटे time की activity बढ़ाते हैं, throughout the day, तो भी आपको help मिलती है, अगर आप exercise करते हैं, इन शौट चंक्स, आप 5 पास, 10-10 मिनिट की भी exercise करते हैं तो जो उसका cumulative effect है, is almost the same, जिसा आप एक घंटे जिम में बैठकी करते हैं, तो आपको अगर जो है न, short chunks में भी exercise करनी है, तो उसका cumulative effect है, is almost the same, उसका benefit उतना ही है, साइंस यसा मानती है, कि cumulative effect है, उसके लिए जरूरी है कि approximately 30 minute आपको exercise करना चाहिए, बट अगर आप समझते ह है कि आपको weight reduction की जरूरत है, तो यह जो amount है, यह जो duration है, इसको 60 minutes करनी की जरूरत है, तो अगर हम देखें, कि लंबी अगर उम्र चाहिए, तो एक ही magic pill है, उस magic pill का नाम है exercise, अगर आप exercise करते हैं, तो सिर्व उम्र नहीं बढ़ती है, इसके अलाबा इतने सारे advantages हैं, इन्ह आप एक एक करके देख लीजे, यह आपके brain power को बढ़ाती है, यह आपके stress की level को कम करती है, यह आपके energy को level को बढ़ाती है, fitness के लिए आपको एक घंटे time निकालने की जरूरत है, short burst में exercise करें, cumulative effect बराबर आएगा, यह आपकी relationship को better करती है, बहुत सारी diseases ऐसी हैं, कि अगर आप से मीलों दूर रहती हैं, अगर आप exercise regular करते हैं, तो आपका heart मजबूत होता है, heart attack की संभावना कम होती है, इन आप अगर खाने के शोकीन हैं, तो exercise जरूर करिए, तो आप खाने की amount ज़्यादा enjoy कर पाएंगे, आप अपना performance को बहतर करना चाहते हैं, तो आपको exercise चाहि जो fitness है, that should be the most important goal, तो at the end friends, अगर आप समझते हैं, कि exercise के benefits को समझने में, लंबी उम्र को पाने में, अगर ये वीडियो आपको मदद करता है, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को जरूर शेयर करें, ताकि ये जानकारी आपके family, आपके friends तक पहु जो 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 ज